इस वीडियो में मैं आपको Realme 8 और redmi note 10s का comparision करके बताने वाला हूँ। अभी जो redmi note 10s है ये हाल ही में लॉन्च हुआ है। तो चलिए देखते हैं कि इन दोनों स्मार्टफोन्स में से कौन सा smartphone बेहतर है। देखते रहिए। डिज़ाइन की अगर बात करें तो हर एक का अपना अपना पर्सनल चॉइस होता है और इसमें दो और पैरामीटर्स आ जाते हैं। एक तो है स्लिमनेस और दूसरा है वेट। और इन दोनों मामलों में Realme 8 लाइट वेट भी है और स्लिम भी है। Realme 8 7.9 mm slim है और वेट है 177 ग्राम्स, जबकि Redmi Note 10s 8.29 mm slim है और इसका वेट है 178 ग्राम्स। वैसे थिकनेस और वेट में ज़्यादा डिफरेंस तो नहीं है, लेकिन अगर आप एक हल्का smartphone खरीदना चाहते हैं तो Realme 8 थोड़ा सा हल्का है और स्लिम भी है। दोनों ही हैंडसेट्स एमोलेड डिस्प्ले के साथ में आते हैं और इन पर 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट दिया हुआ है। लेकिन अगर आप प्रीमियम एक्सपीरियंस की बात करें तो Realme 8 पर आपको थोड़ा सा प्रीमियम फीचर्स मिलता है, जैसे कि इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर, जो कि redmi note 10s पर मिसिंग है। In fact redmi note 10s पर साइड फिंगरप्रिंट सेंसर दिया हुआ है। यहाँ पर भी अपना अपना पर्सनल चॉइस है, कुछ लोगों को एडवांस टेक्नोलॉजी पसंद आता है तो Realme 8 वो smartphone है जो कि इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ में आता है। वैसे इन दोनों स्मार्टफोन्स में बहुत सारी चीज़ें सिमिलर हैं, जैसे कि इस पर जो हार्डवेयर का उपयोग किया गया है ये MediaTek Helio G95 chipset का उपयोग कर रहा है। और अगर आप परफॉर्मेंस देखें तो ऑलमोस्ट सेम टाइप का परफॉर्मेंस है। ये देखिए, ये है गीक बेंच स्कोर। तो गीक बेंच स्कोर अगर आप देखें तो इसमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, दोनों में ही सेम हार्डवेयर का उपयोग किया गया है और दोनों ही हैंडसेट्स एंड्रॉयड 11 रन कर रहे हैं आउट ऑफ द बॉक्स अपने अपने यूआई के साथ में। जहाँ तक परफॉर्मेंस का सवाल है, दोनों ही स्मार्टफोन्स पर आप गेम्स खेल पाएंगे। gaming के लिए दोनों ही स्मार्टफोन्स बहुत ही बढ़िया है। जैसा कि आप देख सकते हैं, दोनों ही स्मार्टफोन्स पर जो कॉल ऑफ ड्यूटी गेम है काफ़ी बढ़िया तरीके से चल रहा है। लेकिन अच्छा हार्डवेयर होने के अलावा सॉफ्टवेयर भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये जो Realme 8 है इसे और भी बेहतर तरीके से ऑप्टिमाइज़ किया हुआ है। जो परफॉर्मेंस डिफरेंस है ये मुझे Realme 8 में थोड़ा सा बेहतर लग रहा है। कैमरा की अगर बात करें तो दोनों ही स्मार्टफोन्स पर 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा दिया हुआ है। और जहां तक फ़ोटोज़ का सवाल है, चलिए चेक करते हैं, दोनों का comparision करते हैं।
तो दोनों ही स्मार्टफोन्स पर सेम टाइप का कैमरा सेटअप दिया हुआ है रियर साइड पर, जिसमें 64 मेगापिक्सल प्राइमरी कैमरा है, 8 मेगापिक्सल, 2 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल कॉम्बिनेशन का उपयोग किया गया है। फ्रंट कैमरा थोड़ा सा अलग है, Realme 8 पर 16 मेगापिक्सल है जबकि redmi note 10s पर 13 मेगापिक्सल है। सबसे पहले ये देखिए, ये जो शॉट आप देख रहे हैं लेफ्ट हैंड साइड पर, ये मैंने Realme से शूट किया हुआ है और जो राइट हैंड साइड वाला शॉट है ये मैंने Xiaomi से शूट किया हुआ है 64 मेगापिक्सल में। और यहाँ पर क्लियरली आप देख सकते हैं कि जो Realme 8 का जो शॉट है ये काफ़ी बढ़िया लग रहा है। थोड़ा सा ओवर एक्सपोज कर दिया है Xiaomi ने। ये देखिए, यहाँ पर जब मैं जूम इन करूँगा तब आपको समझ में आ जाएगा। तो अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखें, ये जो डिटेल्स है ये Xiaomi का जो शॉट है उसमें मिसिंग है। तो डेफिनेटली यहाँ पर जो realme 8 है ये बढ़िया 64 मेगापिक्सल का शॉट शूट कर रहा है। ये देखिए, ये है वाइड एंगल शॉट और यहाँ पर भी realme 8 ने काफ़ी बढ़िया काम किया है। वैसे मैं realme 8 पर मैंने टैप करके जो एक्सपोजर है उसे थोड़ा सा कम किया हुआ है और यहाँ पर जो Xiaomi का शॉट है अगर मैं वही सेम चीज़ करने की कोशिश करूँ तो देखिए क्या होता है। ये देखिए, यहाँ पर मैंने टैप करके जो एक्सपोजर है उसे कम किया है और जो आउटपुट है वो कम्प्लीटली चेंज हो जाता है। तो यहाँ पर भी मुझे लगता है कि जो realme 8 है उसने बढ़िया काम किया है वाइड एंगल मोड में। और एक और चीज़ आप देखेंगे कि दोनों ही स्मार्टफोन्स ने काफ़ी बढ़िया तरीके से वाइड एंगल शॉट शूट किया हुआ है और डिस्टॉर्शन नहीं है लेफ्ट साइड या राइट साइड पर। दोनों ही स्मार्टफोन्स का जो शॉट है काफ़ी परफेक्ट है डिस्टॉर्शन के मामले में, लेकिन क्वालिटी की अगर बात करें तो realme 8 यहाँ पर बेहतर है। ये नॉर्मल शॉट है और यहाँ पर भी realme 8 ने काफ़ी बढ़िया काम किया है। खास करके अगर आप यहाँ पर जो स्काई है इसकी तरफ ध्यान दें तो आपको थोड़ा सा ब्लूइश कलर देखने को मिल रहा है जो कि यहाँ पर Xiaomi पर मिसिंग है। अब ये जो शॉट है मैंने नॉर्मल तरीके से शूट किया है, मतलब कि फ़ोटो मोड को मैंने सेलेक्ट किया है और डायरेक्टली शूट किया है, बस कुछ नहीं। सेम चीज़ मैंने Xiaomi के साथ में भी किया हुआ है। यहाँ पर मैंने मैक्रो मोड का उपयोग किया है। दोनों ही स्मार्टफोन्स ने काफ़ी बढ़िया मैक्रो शॉट्स शूट किया है, लेकिन देख सकते हैं कि कलर डिफरेंस यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। वैसे realme ने जो कलर्स है उसे सही तरीके से पिकअप किया है। और अगर मैं यहाँ पर जूम इन करूँ तो देख सकते हैं कि ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, दोनों ही स्मार्टफोन्स का जो मैक्रो शॉट है ये काफ़ी बढ़िया है। अब ये जो शॉट आप देख रहे हैं, लेफ्ट हैंड साइड वाला शॉट मैंने realme से शूट किया हुआ है, राइट हैंड साइड वाला redmi note 10s से शूट किया हुआ है। यहाँ पर मुझे जो Note 10s है इसका जो शॉट है ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब ये जो शॉट है ये मैंने पोर्ट्रेट मोड में शूट किया हुआ है। मैंने जो पोर्ट्रेट मोड है उसे सेलेक्ट किया है और डायरेक्टली शूट किया है, कोई भी टैपिंग नहीं किया हुआ है, कोई भी चेंजेस नहीं किया हुआ है, एज इज़ शूट किया हुआ है। यहाँ पर भी मुझे जो realme 8 का शॉट है ये काफ़ी अच्छा लगा। और अगर मैं जूम इन करूँ तो आप देख सकते हैं कि realme 8 ने जो स्किन है इसे स्मूथ किया हुआ है, जो स्किन टोन्स है इसमें भी आपको थोड़ा सा फ़र्क देखने को मिल रहा है। लेकिन स्किन को स्मूथ करने से जो लुक है काफ़ी चेंज हो जाता है और बहुत सारे लोग जो हैं अपने आप को प्रेजेंटेबल दिखाना चाहते हैं, तो उनके लिए ये जो स्किन सॉफ्टनिंग है ये मुझे लगता है कि काफ़ी अच्छा लगता होगा। वैसे अपनी अपनी चॉइस है, लेकिन यहाँ पर मुझे realme 8 का जो शॉट है ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। सोशल नेटवर्क्स पर अगर शेयर करने की बात करें तो डेफिनेटली ये जो शॉट है ये लोगों को काफ़ी पसंद आने वाला है। ये एक और रैंडम शॉट है, left hand side Realme, right hand side Xiaomi। थोड़ा सा कलर वेरिएशन आपको देखने को मिलता है, लेकिन दोनों ने ही काफ़ी बढ़िया काम किया है। मुझे एक्चुअली यहाँ पर realme 8 का जो शॉट है, खास करके जो कलर्स realme 8 प्रोड्यूस कर रहा है वो मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। वैसे अगेन अपनी अपनी पसंद होती है, कुछ लोगों को इस टाइप का जो शॉट है ये पसंद आता है, कुछ लोगों को इस टाइप का जो शॉट है ये पसंद आता है, तो अपनी अपनी चॉइस है। लेकिन मुझे यहाँ पर realme 8 थोड़ा सा बेहतर लग रहा है। लो लाइट शॉट की अगर बात करें तो ये देखिए, ये है नाइट शॉट। दोनों ही स्मार्टफोन्स पर नाइट मोड दिया हुआ है और अगर मैं यहाँ पर जूम इन करूँ तो ये देखिए, जो डिटेल्स है वो काफ़ी बेहतर है realme 8 पर Xiaomi का Note 10s के comparision में, लेकिन दोनों ही स्मार्टफोन्स का जो नाइट शॉट है वो इतना ज़्यादा इम्प्रेसिव नहीं है। अब ये एक और पोर्ट्रेट शॉट है जो कि मैंने स्टूडियो में शूट किया हुआ है, जो स्टूडियो लाइट है उसका उपयोग करके, और यहाँ पर भी मुझे जो realme 8 है इसका जो शॉट है और जो कलर्स है ये काफ़ी पसंद आया है। ये देखिए, जूम इन करने पर आप देख सकते हैं कि स्किन सॉफ्टनिंग यहाँ पर भी realme ने बाय डिफ़ॉल्ट किया हुआ है। वैसे ऑफकोर्स जो स्मार्टफोन्स होते हैं उनका जो कैमरा है उसमें आपको ब्यूटी मोड भी मिलता है, तो अगर आप चाहें तो उसे भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जो भी शॉट्स आप देख रहे हैं ये मैंने डायरेक्टली एज इज़ शूट किया हुआ है। जैसे कि ये जो पोर्ट्रेट शॉट है, पोर्ट्रेट मोड में जाने के बाद मैंने डायरेक्टली इसे शूट किया है, बस इतना ही, कोई चेंजेस नहीं किया हुआ है और कहीं पर भी टैप नहीं किया हुआ है, क्योंकि आमतौर पे जो लोग हैं इसी प्रकार से smartphone का उपयोग करने वाले हैं और काफ़ी लोगों को कैमरा का नॉलेज नहीं होता है, तो मैं एज इज़ शूट कर रहा हूँ। ये जो शॉट है ये मैंने फ़ोटो मोड से शूट किया हुआ है, नॉर्मल फ़ोटो मोड का उपयोग करके, और यहाँ पर भी जो कलर डिफरेंस है वो आपको देखने को मिल रहा है। और अगर मैं जूम इन करूँ तो यहाँ पर जो स्किन सॉफ्टनिंग है वो हो चुका है, लेकिन यहाँ पर जो क्लैरिटी है वो मुझे Xiaomi का जो शॉट है उस पर बेहतर लग रही है, और वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर Xiaomi ने स्किन सॉफ्टनिंग नहीं किया हुआ है। ये देखिए, ये है सेल्फी शॉट, और यहाँ पर मुझे लगता है कि realme ने अच्छा काम किया है, जो स्किन टोन्स है परफेक्ट है। और आखिर में मैं आपको एक और शॉट बताना चाहता हूँ। ये देखिए, ये है रैंडम शॉट, और यहाँ पर दोनों ही स्मार्टफोन्स ने काफ़ी बढ़िया काम किया है। तो सवाल ये आता है कि इन दोनों में से किसका कैमरा क्वालिटी बेहतर है। वैसे ज़्यादा डिफरेंस तो नहीं है, लेकिन ज़्यादा करके सिचुएशंस में realme 8 आपको बढ़िया शॉट्स खींच के देने वाला है।
वैसे दोनों ही स्मार्टफोन्स का जो कैमरा है उसमें आपको अलग अलग टाइप के फीचर्स मिलते हैं, और ख़ास करके अगर realme 8 की बात करें तो tilt shift camera mode, neon portrait, AI colour bokeh वगैरह वगैरह, इस प्रकार के बहुत सारे यूनिक फीचर्स अवेलेबल हैं। अब दोनों ही स्मार्टफोन्स पर 5000 एम एच की बैटरी है, और क्योंकि जो मेन पैरामीटर्स है वो सेम है, जैसे कि डिस्प्ले सेम है, हार्डवेयर सेम है और बैटरी सेम है, तो जाहिर है कि आपको जो परफॉर्मेंस है वो ऑलमोस्ट सेम मिलने वाला है। लेकिन जैसे कि मैंने कहा, बहुत कुछ सॉफ्टवेयर पर भी डिपेंड करता है, तो जो बैटरी लाइफ है काफ़ी हद तक आपके यूसेज पैटर्न पर भी डिपेंड करने वाला है, लेकिन आपको realme 8 पर बेहतर बैटरी परफॉर्मेंस मिल सकता है। जहाँ तक चार्जिंग का सवाल है, दोनों ही स्मार्टफोन्स फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करते हैं और बॉक्स में दोनों ही स्मार्टफोन्स के आपको फास्ट चार्जर मिलता है। 30 वाट डार्ट चार्जर आपको realme 8 के साथ में मिलता है, जबकि redmi note 10s के साथ में आपको 33 वाट का चार्जर मिलता है। थोड़ा सा वाट ज़्यादा है redmi note 10s के साथ में, लेकिन सरप्राइजिंगली अगर चार्जिंग स्पीड की बात करें तो realme 8 तकरीबन 65 मिनट्स में फुल चार्ज हो जाता है, जबकि redmi note 10s के लिए तकरीबन 73 मिनट्स के आसपास लग जाते हैं। तो जो डार्ट चार्जर है ये फास्ट भी है और सेफ भी है। वैसे realme 8 15 watt PD charging भी सपोर्ट करता है और ये 5 लेयर सिक्योरिटी प्रोटेक्शन के साथ में आता है और हार्डवेयर लेवल सिक्योरिटी प्रोटेक्शन भी एंटायर चार्जिंग प्रोसेस के दौरान मिलता है। रैम और रोम की अगर बात करें तो दोनों ही स्मार्टफोन्स पर L P double D R four X RAM का उपयोग किया गया है और स्टोरेज की अगर बात करें तो U F S two point one Realme eight पर और U F S two point two redmi note 10s पर। वैसे परफॉर्मेंस में ज़्यादा अंतर नहीं है, डिस्क स्पीड टेस्ट मैंने किया है, ये देखिए। तो आप देख सकते हैं कि जो रीड स्पीड है दोनों में ज़्यादा अंतर नहीं है और जो राइट स्पीड है इसमें काफ़ी अंतर है, लेकिन इन जनरल अगर आप डे टू डे एक्टिविटीज़ में इन स्मार्टफोन्स का उपयोग करेंगे तो आपको ज़्यादा फ़र्क नहीं मिलने वाला है। Realme UI 2.0 जो कि realme 8 पर रन हो रहा है, ये नया UI है realme की तरफ से और इसे बहुत ही बढ़िया तरीके से ऑप्टिमाइज़ किया हुआ है। इसके अलावा डीप सी प्रिवेसी प्लान और सिक्योरिटी शील्ड ये भी आपको Realme UI 2.0 के साथ में मिलता है, जो कि आपके डेटा को सेफ और सिक्योर रखता है। चलिए अब प्राइसिंग की बात करते हैं। Realme 8 का जो प्राइसिंग है ये शुरू होता है fourteen thousand four hundred and ninety nine rupees, four G B RAM और one twenty eight G B storage के साथ में, जबकि redmi note 10s का जो प्राइसिंग है ये शुरू होता है fourteen thousand nine hundred and ninety nine rupees, six G B RAM और sixty four G B storage के साथ में। तो यहाँ पर रैम कम है, रोम ज़्यादा है realme 8 पर, और रैम ज़्यादा है, रोम कम है redmi note 10s पर। वैसे रैम से तो ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, लेकिन जो इंटरनल स्टोरेज स्पेस है वो डेफिनेटली जितना ज़्यादा होगा उतना बेहतर है। तो इन दोनों स्मार्टफोन्स में से आपको कौन सा smartphone खरीदना चाहिए, वैसे आपका पर्सनल चॉइस है और वैसे भी बहुत सारे जो पैरामीटर्स हैं वो सेम है, उनमें ज़्यादा अंतर नहीं है, लेकिन जो की फैक्टर है जो मेरे लिए इंपॉर्टेंट है वो है इंटरनल स्टोरेज स्पेस, जो कि मुझे ज़्यादा मिल रहा है realme 8 पर। तो डेफिनेटली मैं realme 8 के लिए जाना चाहूँगा और यहाँ पर भी अगर जो दूसरे पैरामीटर्स हैं उसे मैं कंसिडर करूँ तो मुझे ज़्यादा उसमें डिफरेंस नहीं मिल रहा है। ऊपर से realme 8 लाइट भी है, स्लिम भी है और ये फोर जी smartphone है। इनफैक्ट दोनों ही स्मार्टफोन्स फोर जी सपोर्ट करते हैं। तो अंडर फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ के मुझे लगता है कि ये जो realme 8 है ये एक बढ़िया ऑप्शन है जहाँ से आप इसे खरीद सकते हैं। उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। दोस्तों इन दोनों स्मार्टफोन्स में से आप कौन सा smartphone खरीदना चाहेंगे कमेंट्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और देखते रहिए।